नमस्कान यूजेटिन इंडिया का नमबर वन शो साजिश देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ वारे का थाको शुरुवात इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपको बता दे इसरेल से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है गाजम में हुई छापे मारे में इसरेली सेना ने कबूल किया है कि गलती से तीन बंदकों की फाइरिंग में मौत हो गई है इसरेली सेना ने बयांदी जारी किया है कि हम अपनी गलती स्विकार करते हैं तीन बंदकों की मौत के बाद इसरेल की राजधानी तेल अभीब में लोगों ने प्रदर्शन किया है इन सब्सक्राइब की मुश्किल यह हो गई है कि उन्हें बंधकों को भी छुडाना है और युद विराम भी नहीं करना है इस बीच इस वेल अमास युद को लेकर आलोचना जेल प्रामेरिका डामज कंट्रोल में उतर आया है योतम हैं उन्ड 28 वर्ष समेर अल तलाल का उन्ड 25 वर्ष अलोन शम्रिच उन्ड 26 वर्ष तीनों योख हमास के आतंकवादी नहीं है फिलिस्तीनी नहीं है बलकि इस्रैली है इस्रैल की सेना ने अपने ही तीन नागरुपों को गोली मार दे क्यूं कहां और कब की टीटेल आपकी स्क्रीन पर है हम इस घटना के जिम्मेदारी लेते हैं घाजा सिटी के शेजया इलाके में एक ग्राउंड ओपरेशन के दौरान सैनिकों को लगा कि ये लोग उनके लिए खत्रा है गोली मारने के बाद जब शवों के बास पहुँचे तो मारे गए लोगों की पहचान के बारे में संदी हुआ बाद में पता चला कि वो इसरेल के ही नागरेख है मतलब शूख हुई इसरेली डिफेंस फोर्स की खलत पहचान के चलते की गई फारिंग में इसरेल के तीनों युवकों की मौत होई है इन तीनों युवकों का 7 अक्टूबर को हमास के हमले के दौरान इस्रेल से अपहरंट कर लिया गया था शोजाया में जब इस्रेल सेना ने फारिंग करनी शुरू की तो इस्रेल के ही तीनों बंधक चपेट में आ गया और मारे गया अब आलम ये है कि इस्रेल में हंगामा खड़ा हो किया है इस्रेल की राजधानी तेल अवीब में हंगामा पसरा है नाराज लोगों ने तेल अवीब में इस्रेली सेना के हेटकॉर्टर्स के बाहर प्रदर्शन किया है लोग हाथों में बंधों की तस्वीर लिए और दिल में दर्द लिए अपनों को जल्दी से जल्दी छोड़ाने के लिए प्रदर्शन कर रहे हैं यूँ, क्योंकि इस्रैली डिफेंस फोर्स यानि आईडियेफ से हो गई है बड़ी चुप इस्रैली डिफेंस फोर्स जमीन पर गाजा को जला रहा है इंच दर इंच हमास के लड़ाकों की तलाश कर रहा है जो मिलकर उन्हें ठिकाने लगा रहा है लेकिन इसी दोरान एक ऐसी घटना हुई है जिससे पूरा इस्रैल बेनम नेतनियाहु के खिलाफ देखने लगा है इस घटना के बाद देल अवीब से लेकर वाशिंटन तक हाय तौबा मची है क्योंकि इस्रैली डिफेंस फोर्स ने एक हमले में तीन बंदकों को मार डाला है हमास की कैद में छटपटाते बंदकों को हमास की नहीं इस्रैली सेना की ही गोली लगी है इस घटना के बाद इस्रैल में मातम पस रहा है अमेरिका ने कहा है बहुत दोख़द हुआ जुद में गालती होना सामान में घटना है लेकिन तीन बंदकों के मारे जाने से इस्रैल की जनता गुस्से में देख रही है साथ अक्टूबर को हमास ने इस्रैल के 240 लोगों को बंदक बना लिया था जुद विराम के दौरान हमास ने 105 बंदकों को छोड़ा इसके बाद कहा गया कि हमास के कबजे में अभी भी 137 बंदक बचे हुए है जिसे छोड़ाया जाना है अब खबर आ रही है कि बंदकों में से तीन को इस्रैली सेना नहीं घलती से मार डाला बंदक संकर बेनमिन नेतन्याहू के लिए सबसे बड़ी समस्या बन गया है बेनमिन नेतन्याहू देश विदेश से इस दबाव में है कि आम फिलिस्तीनियों के हत्या से इस्रैल को बचना चाहिए लेकिन समस्या यह है कि युद्ध और बंदकों की रहाई एक साथ नहीं हो सकती इसलिए हमास युद्विराम चाहता है और इस्रैल इस युद्विराम के लिए राजी नहीं है इस बीच बंदकों की जान हमास की बंदू की गोली में अटकी है बेनमीन नेतन्याहू के लिए इतना ही नहीं एक और ताजा मुश्किल आख़डी होई है अमेरिका के राश्च्रपती जो बाइटन राश्च्रपती बाइटन ने इस्रेल को जो मश्विरा दिया है उसे आपको भी बहुत ध्यान से सुनना और समझना चाहिए अमेरिका की ये चिंता इसलिए है क्योंकि अमेरिका के संग के कारण ही इसरेल पूरे अरब वर्ल्ड को चैलेंज करते हुए गाजा में बंबारी कर रहा है बड़ी संख्या में फिलिस्तीनी मारे जा रही है अमेरिका अब इस युद में खुद को अलग खड़ा दिखाना चाहता है इसरेल का साथ हर कदम पर देने वाले अमेरिका ने दो टोक क्लियर कर दिया है कि इसरेल को चुनिंडा ठिकानों पर हमले करने चाहिए आतंक वादियों को चुन-चुन कर मारना चाहिए लेकिन उस दोरान नागरिकों की मौत नहीं होनी चाहिए इतनी कैटेगरी वाला हमला युद में नहीं होता लेकिन कोटनीती में होता है अमेरिका यही कर रहा है युद खत्म करने के इतनी जल्दी अमेरिका को होती ये तो ना लाल सागर में और ना ही भूमदे सागर में अमेरिकी युद्ध पूत पैरा दे रहे होते। अमेरिका संयुक्त राश में युद्ध विराम के खिलाफ वीटो नहीं करता। अमेरिका इस्रेयल को बेहद सस्ते और हर संभाव हथियार सप्लाई नहीं करता। लिहाज़ा आम फिलिस्तीनियों की मौत पर बाइडन के आंसु घर्याली है जिनका जमीनी युद्ध से कोई सरोकार नहीं अमेरिका कल भी इसराइल के साथ था आज भी है और कल भी रहेगा इसकी गैरंटी है क्यों? अमेरिका की क्या मजबूरी है? इसे विस्तार से आगे बताएंगे अभी इसराइल के नागरिकों के एक और प्रदर्शन की तस्वीरे देखे इन लोगों की मांग है कि युद्ध विराम तत्काल लागू हो प्रदर्शन की देखे युद्ध शुरू होने के बाद से ही अब तक इसराइल के हमले में घाजा में कम से कम 18,700 फिलिस्तीनियों की मौत होई है जिसमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल है खायलों की संख्या 51,000 के गरीब है सिर्फ 24 गंटे में इसराइल ने प्यूआ कि अबना बाद जाद जिसमें बायाहिएं जज़्के ज़रूज़ के बाद ज़्याएं इसा हैं प्यूँन ज़दिक के बाद चाहिं की तरीजार जाजाएं फ्यूज़ चाहिं दज़ी एक 50,000 जवको की बाद एकाश्या हैं than what they had originally planned to do. इसका कहना है कि युद्ध विराम की मांग के बाद भी इसरेल अंतराश्रिय कानून तोड़ कर काम कर रहा है. अमेरिका के NSA जैक सुलिवन ने फिलिस्तीनी अथोर्टी के राश्रोबती महमूद अब्बास से बात की है. इस दोरान घाजा में लोगों को भेजी जाने वाली मानवीय मदद को बढ़ाने पर चर्चा हुई है. इस मुलाकात में आम नागरिकों की सुरक्षा को बढ़ाने पर भी जोर दिया गया. लेकिन इस जोर का नतीज़ा निकलता नहीं देख रहा है. विश्व स्वास्ति संगठन ने घाजा के हेल्थ सेस्टम के बरबाद होने पर चिंता जदाई है. घाजा में 36 अस्पताल थे, जिन में से सिर्फ 11 ही कुछ हद तक काम कर रहे हैं. इन अस्पतालों में 50,000 से जादा घालों का इलाज चल रहा है. 7 अक्टूबर से अब तक इस्रेल ने घाजा में 22,000 से जादा ठिकानों पर बंबारी की है. इसकी वज़ा से 19 लाग फिलिस्तिनी बेखर हो गए हैं, जो घाजा के अबादी का 85 फीस्दी हिस्जा है. बेखर हुए लोगों को सर्दी और बारिश जैसे बुरे हालातों का सामना करना पड़ रहा है. संयोक्त राश्ट्र से लेकर पूरे अरब वर्ल्ड में एक भी देश ऐसा नहीं निकला, जो इस्रेल को आम फिलिस्तिनीों के किलिंग से रोक सके. हाला कि किलिंग रोकना तो दूर, इरान जैसे देश ने तो हमास का साथ देने से ही इंकार कर दिया. लेबनान के हेजबुल्ला के हमले और यमन से हूथी वे द्रोहियों के हमले, इस्रेल युद में एक डिगरी भर का फर्क नहीं ला सकते. कहा जा रहा है कि घाजा में हमास के लड़ाकों की संख्याज ज्यादा से ज्यादा होगी, तो 40,000 होगी, लेकिन मौत और मातम पूरा घाजा भूग रहा है. इस बीच इरान से एक ब्रेकिंग न्यूज आई है, यह ऐसी कबर है जिसने इस्रेल में तहल का मचा दिया है, इरान ने अपने यहाँ इस्रेल की खूफिया एजेंसी मौसाद के एक एजेंट को फासी दे दिये, इरान ने आरुप लगाया है कि मौसाद का वो एजेंट उसकी जासूपी करके इस्रेल को सारी खूफिया जानकारी पहुचा रहा था. इरान के सक्षिन से इस्रेल से उसकी दुश्मनी और गहरी होना पह है. और इरान ने ये धमकी भी दी है कि अगर इस्रेल ने गाज़ा पर हमले बंद नहीं किये तो बहुत बड़ा धिमाका होगा. अगर इरान ने ये धमाका कर दिया तो उसकी मचाई हुई तबाही के आगे गाज़ा की बरबादी भी बौनी साबित होगी. मरने वालों की तदाद हजारों में नहीं, लाखों में पहुंच सकती है. लेकिन सवाल ये है कि क्या इरान ने परमानू बंबना लिया है? ये धमाके तो बहुत छोटे हैं, बड़ी फिल्म का छोटा सा ट्रेलर हैं, असली धमाका तो अब होने वाला है और धमाका करेगा इरान. इरान में अगर बंब फोड़ा, तो वो दुनिया का आखरी बंब धमाका भी साबित हो सकता है, क्योंकि वो ऐसा ब्लास्ट होगा, जो पूरी दुनिया की चीथड़े उड़ा देगा, ऐसा ब्लास्ट जिससे बचना ना मुम्किन होगा. डर है कि इरान सीधा परमानु बंब फोड़ेगा और वो परमानु बंब का टाइमर सिट कर चुका है. एरान घुसे में हैं बहुत घुसे में हैं घुसे में उसने अपने दोस्त चीन से फोन पर बात की और साफ साफ कह दिया है कि इसराइल ने गाजा में अब हद पार कर दी है उसने एरान के सबर का बांद तोड़ दिया है इसलिया बहुत बड़ा ब्लास्ट होगा दो हमायत इतम che 5 busy Atat. ब डमाडमद निदनी के अधा, इस अधाम च्छिजर भीर मारी धाय हो up, erमालोहिंत जदने गांप्रोल फिसेलोपिप सुया करे, इरान की विदेश मंत्री ने अपने बयान में धमाके श्रब्द का इस्तमाल किया और पूरी दुनिया में तेहल का मच गया अमेरिका से लेकर ब्रिटन और फ्रांस जैसे तमाम पश्चमी देश खौफ से भर गए हैं सब सूच में पड़े हैं कि एरान किस धमाके की बात कर रहा है आखिर उसके दिमाग में क्या साज़िश चल रही है डर जताया जा रहा है कि कहीं एरान ने परमानु बम तो नहीं बना लिया इरान करीब दो दशक से चोरी छिपे परमानु बम बना रहा है मगर ये बात वो मानता नहीं वो कहता है कि उसके न्यूकलर प्रोग्राम का हथियारों से कोई लेना देना नहीं उसका परमानु कारिकरम एकदम शान्ती पूर्ण है मगर करीब 6 साल पहले इसराइल ने बाकाइदा सबूतों के आधार पर एरान के परमाणू कारेकरम का भंडा फोड़ दिया था एक किताब में दावा किया गया है कि 2018 में इसराइल की खुफ़ए एजनसी मुसाद के एजन्ट चुपके से एरान की राजधानी तहरान के पास एक खुफ़ए ठिकाने में घुस गए थी वहाँ उन्होंने हजारों की दादाद में ऐसे टॉप सीक्रेट फाइलें चुरा ली थी जिनमें इरान के परमाणू बम बनाने के कारेकरम का पूरा का पूरा कच्चा चथा था इसी साल मई में अमेरिका की न्यूज एजेंसी एसोसियेटेड ड्रेस ने एक रिपोर्ट छापी थी जिसमें दावा किया गया था कि एरान ने अपना एक परमाणू ब्लांट जमीन के इतने अंदर बनाया हुआ है कि अमेरिका की मिजाईलें भी उसे भेद नहीं सकती एसोसियेटेड ड्रेस ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया था कि एरान तहरान से करीब 225 किलोमेटर दूर नतांस न्यूकलर प्लांट के पास पहाडों में सुरंगे बना रहा है जमीन में 260 से 328 फीट तक गहरी सुरंगे ये गहराई इतनी ज्यादा है कि माना जा रहा है कि अमेरिका के बम भी इरान की सुरंगों का कुछ नहीं बिगाड सकेंगे यरप के भी कई देशों के इंटेलिजन्स रिपोर्ट कहती है कि इरान परमानू बम बनाने की इतने करीब पहुंच चुका है कि वो बहुत जल अपना पहला परमानू बम टेस्ट भी कर सकता है इरान की परमानू बम बनाने के लिए इतना यूरेनियम जुटा चुका है कि महज 12 दिन में परमानू बम बना डालेगा ये दावे डराबने है क्योंकि जब से हमास ने इसराईल में घुसकर हमला किया है तब से इरान के न्यूकलियर प्रोग्राम से पूरी दुनिया का धियान हटा हुआ है इरान के जिस परमानू कारेकरम से अंतराश्ट्री मीडिया की नजरें नहीं हटती थी वो युद की रिपोर्टिंग में लगा है इरान के परमानू कारेकरम पर गिद की तरह नजरे गड़ाए बैठे अमेरिका और इसराईल जंग में उल्जे हुए है रक्षा विशेशक्डियों का कहना है कि इरान इसी बात का पाइदा उठाकर चोरी छिपे धड़ले से परमानू बम बनाने में लगा है सवाल ये है कि क्या साथ अक्टूबर को हमास से इसराहिल पर हमला करवाना इरान की सोची समझी साज़िश का हिस्सा था ताकि वो पश्चमी देशों का ध्यान हमास में भटका कर आराम से अपना परमानू बम बना सके क्या बीते दो महीने से इरान परमानू युद्ध की प्लैनिंग कर रहा है इरान ने यूँ ही तो धमाके की धंकी नहीं दी होगी जरूर उसके हत्यारों के जखीरे में प्रमास्त्र आ गया है इरान की धंकी का मतलब है पत्थर की लखी अब वो दोबारा नहीं चेताएगा बलकि सीधा अटाक करेगा इरान के विदेश मंत्री ने फोन पर चीन के विदेश मंत्री से ये भी कहा कि गाजा की जंग पूरे पश्चिम एश्या में फैल चुकी है अभी तो बस लेबनान का हिजबुल्ला और यमन के हूथी वित्रोही हमास के साथ खड़े हैं आगे चल कर कई और देश इस जंग में कूच जाएंगे ऐसे में अगर इसराइल ने अब भी हत्यार नहीं डाले तो फिर जंगों का ऐसा विस्वोट होगा जिसमें पूरा का पूरा पश्चिमेश्या तबाह हुजाएगा फोन पर चीन के विदेश मंत्री ने इरान के विदेश मंत्री को समझाया कि गाजा की जंग का सिर्फ एक ही समाधान है और वो ये है कि इसराइल के साथ फिलिस्तीन के लोगों को भी उनका देश दिलाया जाए मगर इरान इसराइल को खत्म करने की कसम खाये बैठा है वो पहले ही दो टूप कह चुका है कि पूरे फसाद की जड़ ही इसराइल है इसलिए जब इसराइल नक्षे से मिटेगा तब ही पूरी दुनिया में शान्ती आएगी इरान आर या पार के मूड में नजर आ रहा है अब तक उसने इसराइल के खात्मे की बस दूआ की है इसराइल को धमकियां दी हैं और हमास और हिजबला से उस पर हमले करवाएं मगर कभी इसराइल से जंग के मैदान में सीधे सीधे दो-दो हात नहीं की ऐसे में अब अगर एरान युद्ध लड़ने उतरता है तो ये उसकी इसराइल से पहली और आखरी जंग भी साबित हो सकती है ये ऐसा युद्ध हो सकता है जो एरान या फिर इसराइल को मिट्ट में मिलाने के बाद ही खत्म होगा क्योंकि एरान के जंग में उतरने का मतलब होगा तीसरा विश्वी युद्ध जिसमें एक खेमा होगा अमेरिका और इसराइल का और उनके खिलाफ खड़ी होगी उनके दुश्मनों की बहुत बड़ी टीम ऐसी टीम जिसमें एरान तो होगा ही उसके साथ होगा चीम और उन द अमेरिका के पास 5224 परमानु बम है और उसके साथ ही इसराइल के पास 90 और इनके साथ खड़े रूस और चीन के पास परमानु हत्यारों का जखीरा है। ताकत के नुमाईश की कोशेश और दिमाग की गर्मी में परमानु बम चलाने का फरमान पास हो गया तो तबाही मच जाएगी। इसमाईल हानिया तुर्की में ही था। अमेरिका के मीडिया को दिये इंटेव्यू में तुर्की के राष्टरपती के चीफ सेक्योरिटी एडवाईजर ने जो बयान दिया है। क्योंकि उन्होंने साथ अक्टूबर को हानिया के तुर्की में होने की बाद से इंकार नहीं किया है। अगर एक खबर पकी है तो ना सिर्फ इस्वेल बलकि अमेरिका और पूरे के पूरे नेटों के लिए बहुत बड़ा जटका है। लेकिन सवाल ये है कि क्या इस्वेल पर हमास के अट्याक का मास्टर माइन तुर्की था। क्या साथ अक्टूबर को कतर नहीं तुर्की में बैठा था हमास का चीफ इस्माइल हानिया। क्या साथ अक्टूबर को तुर्की में बैठ कर इस्रेयल में खून खराबे का ज़श्ट मना रहा था हानिया। क्या तुर्की की जमीन से रची गई थी इस्रेल पर हमास के हमले की साज़श क्या तुर्की के राज्शबदी एर्दोगान ने सुनाया था हमास को इस्रेल में गतल याम मचाने का फर्पान इन सवालों ने अमेरिका से लेकर ग्रिटर, फ्रांस और जर्मनी समेथ दुनिया के 31 देशों को हिला दिया है पूरे के पूरे नैटो में हरकम्प मच गया है तुर्की ने एक बार फिर नैटो देशों का बलड प्रेशर बढ़ा दिया है नैटो को तुर्की वो विभीशन बनता दिखाई दे रहा है जो उनके 74 साल पुराने सैन्य गट बंधन की कब्र खोच सकता है तो क्या इस्रेयल की जंग नैटो के टुकड़े टुकड़े कर देगी जिस नैटो की बुनियाग करीब दो साल से जारी यूपरेन के युद्ध में नहीं हिले उसकी वजूद पर महस दो महीने पहले शोरो होए गाजा की लड़ाई ने तलवार लड़का दी है और नैटो का सबसे बड़ा दुश्मन बन कर खड़ा हो गया है खुद नैटो का सदस से तुरकी इस जंग में खुलब खुला हमास के साथ खड़ा है और इसरेल पर आग उगलने में लगा है अब खबर ये है कि अंतराश्टिय मीडिया में चल रही कुछ रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि 7 अक्टूबर के दिन जब हमास के करीब 3000 लड़ाके इसरेल में खुसे थे उस दिन हमास का चीफ एसमाइल हानिया तुरकी में बैठा था जबकि अब तक ये माना जा रहा था कि हानिया कटर में चिपा हुआ है इस्रेयल पर हमले के दिन हानिया के तुर्की में होने की ख़बर को तब और हवा मिल गई जब अमेरिकी न्यूस चैनल CNN को दिये एक इंटरव्यू में तुर्की के राश्रबदी के चीफ सेक्योर्टी एडवाइजर ने इस बात से सीधे सीधे इंकार नहीं किया उन्होंने इंटरव्यू में कहां कि वो नहीं जानते कि 7 अक्टूबर कोहानिया कहा था हो सकता है वो तुर्की में हो मुद्दा ये नहीं है कि हमास के नेता किस वक्त कहा है मुद्दा ये है कि हम इस जंग को कैसे रोके तुर्की के राजश्रपती के चीफ सेक्योर्टी एडवाइजर के इस बयान ने अमेरिका और नैटो के जिहन में तुर्की के खिलाफ काफी वक्त से पैदा शक्त को पोक्ता कर दिया क्योंकि हमास के नेता बेधड़क बिना किसी रोक टोक के तुर्की में जब जाए आ सकते हैं जब जाए वहां से जा सकते हैं तुर्की में उनके स्थाई ठिकाने हैं और खुद तुर्की के राजश्रपती के हमास के नेताओं के साथ नीजी रिष्टे हैं अभी जुलाई में ही इसमाईल हानिया इस्तामूल में तुर्की के राश्रपती से भी मिला था। इसलिए कुछ दिन पहले खबर आई थी कि इस्तामूल की खुफिया एजनसी मुसाद और सुरक्षा एजनसी शन बेर हमास के निताओं को मौद एधात उतारने की प्लानिंग में हैं। फिर चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में क्यों न चिपने। इस पर तुर्की के राजश्रपती ने इस्रेयल को सीधी धमकी दे दी थी कि अगर तुर्की की जमीन पर हमास के निताओं को एक खरोच भी आई तो इस्रेयल को एक बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़े। तुर्की विसे है तो नाटो का सदस लेकिन नाटो के बाकी दोस्तों से उसकी कुछ खास नहीं पड़ती है। यहां तक कि नाटो की अगवाई करने वाले अमेरिका तक को आँग दिखाता है और उनकी बात नहीं मानता है। यहां तक कि जर्मनी से भी तुर्की के अच्छे रिष्टे नहीं है और ग्रीज से तो उसकी जंग होते होते बची हो। नाटो देश जो रास्ता पकड़ते हैं तुर्की उससे बिलकुल उल्टी चाल चलता है। योक्रेन के युद में भी तुर्की में यहीं किया। नाटो देशों ने रूस पर प्रतिबंद लगा है। मगर तुर्की में रूस पर प्रतिवंग लगाना तो धूर, तुर्की के राश्रपती ने पुतिन से रिष्टे भी नहीं तोड़े और रूस से गैस खरीदनी भी जारी रखी, अब गाजा की जंग में भी तुर्की का स्टैंड नैटो के स्टैंड से बिलकुल अलग है. इस्रेल पर हमला होते ही अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटन और जर्मनी जैसे बड़े बड़े नैटो देश हमास पर बुरी तरह भड़क गए थे. बिनाव वक्त गबाएं उन्होंने इस्रेल से हमदर्दी चताई और इस लड़ाई में उसके पीछे खड़े हो गये. हमले के चंद दिन के अंदर अमेरिका के बाइटन, फ्रांस के एमैनुवल मैकरू, ब्रिटन के रिशी सोनर और जर्मनी के उलाव शॉल्स इस्रेल का साथ देने, उसका होसला बढ़ाने के लिए सीधा इस्रेल पहुँचे. और हमास को मिट्टी में मिलाने की खसम खाली, मगर तुर्की के राजशबदे रेजब टाइप एर्दुआन ने, तो इस्रेल को ही आतंग की देश बता दिया है. वो इस्रेल पर तमतमाय हुए हैं. इस्रेल के ब्रधान मंत्री बेनमिन नेतनियाहू को गाज़ा का कसाई ब तुर्की और इस्रेल के कोटनितिक रिष्टों में पहले से ही खटास थी और घाज़ा की जंग ने दोनों देशों के बीच किखाई को और गहरा कर दिया है. अमेरिका ने हमास को आतंकी संगठन गोशित किया हुआ है. मगर हमास तुर्की का दोस्त है. दूनों के रिष्टे बरसों पुराने है. तुर्की में मुसलिम अबादी बहु संक्यक है और फिलिस्तीन भी अरब मुसलिम है. और खुद तुर्की के राश्रबती अर्दुआ अमेरिका तो ये तक दावा करता है कि उसके पास सबूत है कि तुर्की फंड जुटाने में हमास की पूरी तरह मदद करता है. इस वज़ा से अमेरिका तुर्की पर हमास के रिष्टे तोडने का जबरदस दबाव बनाने में लगा है. मगर तुर्की के सेथ पर तोड जूट तक नहीं रेंग रही है. ओल्टा तुर्की हमास के लड़ाकों को फैलिस्टीन के आजादी के लिए लड़ रहे स्वतंद्रता सेनानियों का तमगा दिये बैठा है. तुर्की केता है कि वो हमास के नेताओं से इसलिए बातचित करता है क्योंकि वो जंग रुकुमाना चाहता है और शांती चाहता है. यहां तक कि जब अमेरिका के रास्पती वाइडन और एग्रोदान की फोन पर बात हुई तो एग्रोदान ने उन पर ही गाजा की जंग रुकुमाने का दवाव डाल दिया. तुर्की के इन ही तेवरों ने अमेरिका और नैटों के सिर में दर्द किया हुआ है. इसलिए सवाल ये है कि फिर भी अमेरिका तुर्की के आगे बेबस क्यों है? क्यों वो तुर्की के नकरे सेरा है? तो ये बात है कि अमेरिका और नैटों का तुर्की के बेना गोजारा नहीं और तुर्की उनकी इस मर्गूरी का फायदा उठाने में लगा है. दुनिया के नक्षे पर तुर्की की लोकेशन उसकी बहुत बड़ी ताकत है तुर्क नैटो देशों के दक्षिक पूर्वी बॉर्डर पर है यानी यूरप के आगे पश्चिमेशिया और भूमत दिसागर तक नैटो और अमेरिका की पहुंच बनाने के लिए तुर्की एहम प्लांस में दूसरी सबसे बड़ी सेना है और तो तुर्की नाटो के लिए जमीन पर और समंदर में भी अड्डे मोहिया करा सकता है ऐसे में नाटो और अमेरिका तुर्की जैसे देश को खोने का खत्रान नहीं उठा सकते क्योंकि उनके रूस और चीन जैसे सबसे बड़े दुश्मन तुर्की को अपने खेमे मिलेने के लिए तैयार कड़े है 13 दिसंबर को संसत की सुरक्षा में चूप का मामला अब एक राजनितिक मामला बनता जा रहा है 5 इस केस की जांच को लेकर कई टीम में अलग-अलग सुब में गही है साथ में आरुपियों को भी ले जाए जा रहा है हाला कि संसद में सुरक्षा का मुद्दा ऐसा है जिसका फाइदा कॉंग्रेस बेरोजगारी का मुद्दा उठाकर लेना चाहती है और यही आरोप रहुल गाधी पर लगाए जा रहा है अनुसंधान अपने जागा पे लोजिका लेन तक जाए कि किसी भी दोसी को छोड़ा निंग जाए शले हुए मोबाइलों में है संसद गांड का पूरा राज आखिर ललित जां के पीछे असली चेहरा कौन है क्या इस असल चेहरे का राज भी जले हुए मोबाइल में ही है आखिर नीलम, अमोल, मनुरंजन और सागर को संसद के अंदर जाकर हंगामा खड़ा करने और संसद का सुरक्षा चक्र तोड़ने के लिए किस ने प्रेरित किया क्या इसकी भी पूरी जानकारी जले हुए मोबाइलों में ही है अगर कई महीनों से संसद के अंदर उपद्रो करने की ये साजिश रची जा रही थी तो इसका मतलब साफ है कि इन सभी मोरों के पीछे कोई ना कोई बड़ा चेहरा जरूर है क्योंकि संसद के अंदर भुसकर स्मोक स्प्रे का इस्तेमाल कर पूरे देश को हैरान करने की इतनी बड़ी साजिश किसी संगठन के आम कार्यकर्था के बस की बात नहीं है एक तरब जहां दिल्ले पुलिस गिरपतार आरोपियों से सच उगलवाने में लगी है सिर्फ संसद की सुरक्षा में चूक या शांती विवस्था को भंग करने या अशांती पैदा करने का ही नहीं है ये सिर्फ संसद में उपद्रव का मुद्दा नहीं है अब राहुल गांधी इसे एक राजनितिक मुद्दा बनाने की कूशिश कर रहे है और अब ये सवाल उठना भी लाजमी है कि क्या इस राजनितिक मुद्दे को कॉंग्रेस पार्टी भविश्य में इस्तिमाल करना चाहती है आखिर क्या है राहुल गांधी का वो बयान जिस पर बीजेपी का विरोध शुरू हो गया है बीजेपी की तरफ से राहुल गांधी पर क्या पलटवार किया गया है ये सारी बयान आपको सिलसेलेवार आगे दिखाने वाले है लेकिन सबसे पहले बात करेंगे महेश की क्योंकि पूरे मामले में सबसे ताजा गिरफतारी महेश की ही है कौन है ये महेश और क्यूं इसकी गिरफतारी को बहुत ज्यादा एहम माना जा रहा है इस पर पहले बात करेंगे महेश की लोकेशन राजस्थान के नागोर में पाई गई थी और इस संसतकांड में महेश का रोल संसतकांड को अंजाम देने वाले सभी उपाद्रवियों के लिए रहने का इंतिसाम करना था इतना ही नहीं महेश वही शक्स है जिसने इस पूरे मामले के मास्टर माइंड कहे जा रहे है मामले को आगे विस्तार से समझने के लिए एक बार फिर पूरी घटना को समझना पड़ेगा दरसल 13 दिसंबर को सागर और मनरंजन नाम के दो आरोपी संसत के अंदर भुज गये थे और संसत में दर्शक दीरगा से लोग सभा संसतों के फ्लोर की तरफ पूट कर सीटों पर चड़ गये थे उसी वक्त संसत के बाहर भी स्मोक स्प्रे छोड़ा जा रहा था यानि उस वक्त 13 दिसंबर को दो लोग संसत के अंदर उपत्रों मचा रहे थे सागर और मनुरंजन और तीन लोग संसत के बाहर मौजूद थे नीलम, अमोल, शिंदे और ललिट जा अब बड़ी बात ये है कि बेहत शातिर ललिट जा मौके से फरार हो गया था और वो सागर, मनुरंजन, नीलम और अमोल, शिंदे के मौबाइल लेकर फरार हुआ था पूछताज से पता चला है कि ललिट जा ने इन चारों ही मौबाइलों को राजस्थान ले जा कर जला दिया है जैसा कि आरोपी दावा कर रहे हैं कि ये मामला साधारन विरोत प्रदर्शन का है तो आखिर मौबाइलों को जला कर ललिट जा और ये चारों आरोपी क्या चुपाना चाहते थे दरसल मौबाइल में ही इस पूरे मामले के बड़े राज चुपे हो सकते हैं और अब नश्ट हुए मौबाइलों के टोकणों से क्या कोई मदद मिल सकती है ये भी बड़ा सवाल है सवाल ये उड़ता है कि क्या मौबाइल में कुछ समवेधन शील दस्तावेश थे जिसकी वज़े से मौबाइल को जलाया गया क्या मौबाइल में कुछ कॉल, रेकॉर्डिंग्स या कोई डीटेल सबूत मौचूद था जिसकी मदद से पूरे केस में मास्टर माइंड तक पहुँचा जा सकता है या कोई ऐसी जानकारी जो उस बड़ी मचली दक जाच एजेंसियों को पहुँचा सकती है इतना ही नहीं महेश वही शक्स है जिसने इस पूरे मामले के मास्टर माइंड कहे जा रहे है लले ज्जा के साथ मिलकर संसतकार नारोपियों के मुबाइल भी नश्ट कर दिये है इस फैन पेज का एड्मिन कौन था? इसकी तलाश पुलिस कर रही है लेकिन क्या इसी फैन पेज के माध्यम से लोगों को जोड कर उपद्रों की साजिश रची गए? ये बड़ा सवाल है इतना ही नहीं दिल्ली पुलिस को कोई सोशल मीडिया एप में ऐसे चैट भी मिले है जिसमे की क्रांती करने के दावे किये जा रही है क्या इस तरह की कथे क्रांती से देश में हिंसा या उपद्रों करने की कोई साजिश थी? ये जाच का विशह है संसत के अंदर उपद्रों करने की पूरी साजिश बहुत गंभीर है लेकिन राहूल कांधी ने इस पर भी अपना एक अलग राजनितिक नजर्या बना रखा है राहूल कांधी को लगता है कि देश में विरूसगारी बहुत बढ़ गई है और इसलिए संसत की सुरक्षा में चूप हो गए क्या राहूल कांधी ने सुरक्षा से जोड़े कंभीर मामले को अपने इस बयान से हलका कर दिया है ये बड़ा सवाल है पहले राहूल कांधी का बयान सुनी, फिर दिखाते हैं कि बीजेपी ने इस पर क्या पलट पार किया है सुरक्षा ब्रीच हुई है, वो है बट क्यूं हुई जो देश में सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी का मुद्दा जो पूरे देश में उबल रहा है मोदी जी की पॉलिसी के कारण हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है तो ब्रीच ज़रूर हुई है बट इसके पीछे कारण बेरोजगारी है और महंगाई है राहूल गांधी के बयान के बाद बीजेपी की दरब से इस पर एक प्रेस कौनफरेंस की गए जिस पर राहूल गांधी से कई कठिन सवाल पूछे गए हैं तो मैं राहूल गांधी से पूछना चाहता हूं 11 एप्रिल 1974 आफी की परिवार की सरकार थी दो पिस्टॉल लेकर एक बं जैसी सामगरी लेकर कुछ लोग अंदर चले गए थे पार्लिमेंट की ही सी पब्लिक गैलेरी में क्या आप मानते हैं आप स्विकारते हैं कि ये उस समय की सरकार की बेरोजगारी और महेंगाई की वज़े से उतर हो चले गए थे 26 जुलाई 1974 मतलब कुछी महीने बाद एक व्यक्ति खंजर के साथ घुज जाता है पब्लिक गैलेरी में क्या रहूल गांदी स्विकार रहें कि उस समय की सरकार की जो बेरोजगारी और महेंगाई की दर थी वो चरम पर थी तो इसी लिए खंजर लेकर कोई घुज गया था ये एक ऐसी विचारधारा है जो देश के अंदर बीजेपी का कट्टर विरोध करती है संसद के बाहर स्मोक स्प्रे की जरिये विरोध करने वाली नीलम नाम की महिला से जोड़े ऐसे कई खुला से हुए हैं जो ये साबित करते हैं कि ये लोग खास संगतनों के सक्रिया कार करता नजर आते हैं नीलम का एक ऐसा बायान भी सोशल मीडिया पर वारल है जिसमें वो सरकार का विरोध कर रही है अब दिल्ली पुलिस ये पता लगाना चाहती है कि क्या नीलम किसी संगतन के एक सक्रिया कार्य करता है या फिर शरमपंथी विचार धारा से भी प्रभावित है नेलम के और कई वीडियो वारल है जिसमें कि वो किसानों के विरोध प्रदर्शन में भी नजर आ रही है अगर इन लोगों को सिर्फ विरोध प्रदर्शन ही करना था तो ये लोग किसी और तारीख को भी चुन सकते थे लेकिन 13 देसंबर को ही विरोध प्रदर्शन की तारीख के रूप में छुनना देश के खिलाब किसी बड़ी साज़िश का संथे भी करता है जैसे ही इन पर्पिट्रेटर्स के तार इन पार्लिमेंट सिक्योरिटी के ब्रीच करने वाले इंट्रूडर्स के तार जैसे ही कॉंग्रस पार्टी और कॉंग्रस पार्टी समर्थित कुछ उग्रवादी राडिकलाइस वामपन्थी संगठनों से जुड़ते जा रहे हैं तो छीक वैसे वैसे कॉंग्रस पार्टी उनके बचाव में उतर आ रही कुल मिलाकर 13 देसंबर 2023 का ये संसत कांड साबित करता है कि ये सामाने मामला नहीं है और इसके बीचे कोई बड़ा मास्टर माइंड जरूर है जिसने कि इन सभी लोगों को मोहरे की तरह इस्तिमाल किया है झाल